Now students, हम पढ़ने जा रहे हैं vector space एंड फील्ड। तो बच्चों यहाँ पर फील्ड में हम दो बातें करेंगे, मतलब कि हम बात करेंगे कि Scalar field क्या होती है और Vector field क्या होती है। तो सबसे पहले बच्चों हम बात करते हैं vector space क्या होता है। जैसे कि बच्चों हमने अभी पीछे बताया कि vector space एक स्पेस होता है जहाँ पर वेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं, या फिर बच्चों हम ये कह सकते हैं कि vector space is a combination of vector, कि अगर जहाँ पर कॉम्बिनेशंस हो वेक्टर का तो उस एरिया को, उस रीजन को हम क्या बोलते हैं, Vector Space. मान लो बच्चों कि ये हमारा एक स्पेस है, अभी ये जस्ट ओनली एक स्पेस है। स्पेस मतलब होता है बच्चों एरिया है, कोई जगह है, और अगर बच्चों उसमें हम फिल कर दें वेक्टर, ठीक है, वेक्टर बच्चों क्या होता है, एक ऐसी क्वांटिटी जिसका मैग्नीट्यूड भी होता है और साथ में डायरेक्शन भी होता है। तो बच्चों अगर हमने मान लो कि वेक्टर इसमें फिल कर दिए, पुट कर दिए, तो ये जो स्पेस है बच्चों, जो कि पहले हमारा सिर्फ स्पेस था, अब ये बन गया Vector Space. तो बच्चों Vector Space जो होता है वो क्या होता है, कॉम्बिनेशंस ऑफ वेक्टर। तो यहाँ पर बच्चों हम लिख सकते हैं कि v this is equal to v one plus v two plus so on plus V T. तो ये क्या हो गया, कॉम्बिनेशंस। कॉम्बिनेशन मतलब हमने सम कर दिया। तो बच्चों ये जस्ट सिंपल सी एक डेफिनेशन है कि Vector Space क्या होता है। तो बच्चों अब हम बात करते हैं कि फील्ड क्या होता है। और फील्ड बच्चों दो टाइप्स की होती है, एक होती है Scalar field और बच्चों एक होती है Vector field. तो बच्चों एक एक करके हम दोनों के ऊपर बात करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले हम बात करते हैं Scalar field के बारे में। तो बच्चों जो Scalar field है वो एक स्केलर क्वांटिटी से जनरेट होती है। स्केलर क्वांटिटी मतलब कि जिस क्वांटिटी का ओनली मैग्नीट्यूड हो। अगर बच्चों इसकी हम एग्जांपल लें तो एक टेम्परेचर जो हमारा है, जिसको कि हम केल्विन में, केल्विन में हम इसको मेजर करते हैं, इसकी यूनिट लेते हैं केल्विन। तो बच्चों जो टेम्परेचर है T E M P E R A T U R E, इस पर थोड़ी गलत लिख दी मैंने। तो बच्चों जो टेम्परेचर है वो हमारा एक स्केलर क्वांटिटी है। तो बच्चों Scalar field को हम एक टू डी प्लेन में, टू डायमेंशनल प्लेन में हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों। तो मान लो बच्चों ये हमारा एक टू डायमेंशनल प्लेन है और ये इसका एक एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये एक प्लेन है, ठीक है, टू डी ये हमारा एक प्लेन है टू डायमेंशनल। तो बच्चों इसका ये ओरिजिन है और ओरिजिन पे हमने एक टेम्परेचर का सोर्स रख दिया। यहाँ पर क्या है, टेम्परेचर का सोर्स। और बच्चों एक्स एक्सिस के जो पॉइंट है वो ये है वन, ये है टू, ये है वन और ये है टू। तो बच्चों हमने क्या करना है कि ये तो हमारा सोर्स है, हम देखेंगे कि इस सोर्स का जो इम्पैक्ट है, असर इस पॉइंट पे कितना है। ये बच्चों पॉइंट हमारा कितना है, ये पॉइंट है वन वन, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है वन वन। मान लो बच्चों इस पॉइंट पे जो हमारा टेम्परेचर है वो 265 केल्विन है। उसके बाद बच्चों हमने चेक करना है कि इस पॉइंट पे ये टू टू जो पॉइंट है इस पे इस टेम्परेचर का इम्पैक्ट कितना है, ठीक है, इस टेम्परेचर का इम्पैक्ट कितना है। तो बच्चों जो पॉइंट है जितना सोर्स से दूर जाएगा उतना ही टेम्परेचर कम होगा। तो मान लो यहाँ पर हमारा 135 केल्विन है और बच्चों इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है टू टू, ओके। तो बच्चों ये हमने Scalar field को एक ग्राफ पे जो कि टू डी था उस पे रिप्रेजेंट कर लिया। अब बच्चों इसको हम एक फंक्शन की हेल्प से समझेंगे। मान लो बच्चों ये इस Scalar field को हम समझेंगे इस फंक्शन की हेल्प से। फंक्शन बच्चों हमारा है एफ एक्स वाई और ये है एक्स प्लस वाई, ठीक है बच्चों। हम बच्चों देखते हैं कि ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या है वन वन और इस पॉइंट पे Scalar field कितना है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर हम x और y की जगह ये कोऑर्डिनेट्स पुट कर देते हैं। तो बच्चों हमारा हो जाता है वन वन और राइट हैंड साइड में बच्चों हम एक्स वाई की जगह वन वन पॉइंट पुट कर देंगे। तो बच्चों इस पॉइंट पे जो कि हम नाम दे देते हैं P, इस पॉइंट पे जो हमारा Scalar field है वो बच्चों टू है। साथ में बच्चों अगर हम ये पॉइंट जो कि हमारा के पॉइंट है, ये जो पॉइंट हमारा के पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स टू टू है और जो टेम्परेचर है बच्चों वो 135 केल्विन है, अगर हम इस पॉइंट पे Scalar field चेक करें तो बच्चों इस पॉइंट पे Scalar field कितना होगा। तो हमारा फंक्शन बच्चों क्या है F x y this is equal to x plus y. तो बच्चों जहाँ पर एक्स वाई है वहाँ पर हमने टू टू पुट कर देना है, तो बच्चों ये हो गया फोर। तो बच्चों के पॉइंट पे इस सोर्स के सहायता से जो Scalar field बना वो बच्चों कितना है फोर है, ठीक है। तो बच्चों ये हमारा क्या है Scalar field. और जो बच्चों जो Scalar field होता है वो एक स्केलर क्वांटिटी जैसे कि टेम्परेचर से जनरेट होता है और स्केलर जो क्वांटिटी होती है उसका ओनली मैग्नीट्यूड होता है, उसका डायरेक्शन नहीं होता। अब बच्चों हम समझते हैं कि Vector field क्या होता है। तो सिंपली बच्चों Vector field भी ऐसा ही होता है लेकिन उसका डायरेक्शन होता है साथ में। तो बच्चों हम Vector field को यहाँ समझते हैं कि Vector field क्या होता है। यहाँ पर हमने एक लाइन लगा ली है बच्चों। अब हम समझेंगे Vector field.
Vector field. तो बच्चों vector field को समझने के लिए सबसे पहले हमारे पास एक वेक्टर क्वांटिटी होनी चाहिए, जैसे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमारी है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो बच्चों सबसे पहले हम इसको भी एक टू डी प्लेन के ऊपर रिप्रेजेंट करेंगे। तो बच्चों ये हमारा ओरिजिन है और जैसे कि मैंने आपको पीछे जब vector space समझाया था तो उससे पहले समझाया था कि वेक्टर क्या होते हैं। तो बच्चों मैंने बताया था कि वेक्टर को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं और बच्चों ये वो वेक्टर का जो टेल होता है वो क्या होता है, ग्राफ का ओरिजिन होता है और जो वेक्टर का हेड होता है वहाँ उसके, उसका जो पॉइंट, जैसे कि यहाँ पर पी पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट्स होते हैं। ठीक है बच्चों, मैंने समझाया था डिटेल में कि वेक्टर एक्चुअली होता क्या है। तो बच्चों मान लो कि इस ओरिजिन पे हमारा कोई वेक्टर सोर्स है। हमने मान लिया कि यहाँ पर हमारा एक इलेक्ट्रिक फील्ड का सोर्स मान लिया कि कोई चार्ज है, प्लस क्यू चार्ज है बच्चों, और हमने बच्चों ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, यहाँ पर हमने पॉइंट यहाँ पर डिफाइन कर लिए वन टू वन टू। ठीक है, मैंने यहाँ पर पॉइंट लगा लिए बच्चों। अब बच्चों हमने देखना है कि इस पॉइंट पे इस वेक्टर सोर्स की वजह से कितना इलेक्ट्रिक फील्ड है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये जो पॉइंट है इसके जो कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, वन वन होंगे। और बच्चों ये जो पॉइंट है इस पे जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो टू टू होंगे। अगर बच्चों हम बात करें इस पॉइंट पे, तो इस पॉइंट पे जो हमारे कोऑर्डिनेट्स होंगे ये वाई एक्सिस के ऊपर है तो ज़ीरो और वन होंगे। और अगर बच्चों हम इस पॉइंट पे बात करें तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ज़ीरो टू होंगे। और बच्चों जो इलेक्ट्रिक फील्ड भी है वो दूरी के हिसाब से कम ज़्यादा होगा, जैसे जैसे पॉइंट दूर जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड कम मतलब कम हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर टेम्परेचर को हुआ है। तो इसकी ज़रूरत नहीं है बच्चों कि कितना इलेक्ट्रिक फील्ड है, बस, बस हमें बच्चों ये चाहिए कि इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं। अब मान लो बच्चों कि हम इस vector field को इस फंक्शन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हम ऊपर बच्चों यहाँ पर वेक्टर का साइन भी लगा सकते हैं और अगर ना लगाए फिर भी चलेगा, क्योंकि आपकी जो ये बुक है मैथमेटिक्स की, इसमें बच्चों वेक्टर के ऊपर साइन, ये वेक्टर का साइन एरो साइन नहीं लगाया हुआ, तो यहाँ पर हम नहीं लगाते। मान लो बच्चों, अगर बच्चों आपने दोनों में डिफरेंस कायम करना तो यहाँ पर आप स्मॉल एफ लगा लो, इससे थोड़ा सा डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है, <clears throat> अब बच्चों यहाँ पर हमने कैपिटल एफ लगाया है, ये एक फंक्शन है जो कि vector field को रिप्रेजेंट कर रहा है। और बच्चों हम मान लेते हैं कि ये फंक्शन कितना है, X I cap and Y J cap, क्योंकि बच्चों ये टू डी प्लेन में हम एक vector field को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आपको पता है कि एक्स एक्सिस में जो डायरेक्शन होती है उसको हम डिनोट करते हैं आई कैप से और वाई एक्सिस में जो डायरेक्शन होती है उसको हम डिनोट करते हैं जे कैप से। तो बच्चों हमने इस vector field को इस फंक्शन से डिफाइन किया है और बच्चों हम देखेंगे कि इस पॉइंट पे मतलब कि ज़ीरो वन पॉइंट पे कितना vector field है।
तो बच्चों यहाँ पर हम एक्स वाई की जगह पर ज़ीरो पॉइंट पुट कर देंगे और राइट हैंड साइड में भी एक्स वाई की जगह पर हम ज़ीरो और वन पुट कर देंगे। तो बच्चों एक्स की जगह पर हम पुट करेंगे zero i cap and Y की जगह पर हम पुट करेंगे वन जे कैप। तो बच्चों ये जे कैप हो जाएगा। तो बच्चों ज़ीरो आई कैप हमारा नल होता है तो ये हमारा ओनली रह जाएगा जे कैप। तो इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि ये जो वेक्टर फील्ड है इसकी जो डायरेक्शन है वो किस तरफ है, जे कैप। तो बच्चों हम इसको इस पॉइंट से ऐसे करके थोड़ा यहाँ डार्क करके ऐसे साइन लगा देंगे एरो का। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि ये इस वेक्टर फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है। उसके बाद बच्चों हम देखेंगे कि इस पॉइंट पे वन वन पे कितना वेक्टर फील्ड है, वन वन, ओके, इस पॉइंट पे कितना वेक्टर फील्ड है। तो बच्चों हमने क्या करना है कि x और y की जगह पर वन वन पुट कर देना है। तो बच्चों ये हो जाएगा i cap plus j cap, okay. अब बच्चों हमने इसको यहाँ पर शो करा। तो बच्चों ये जो पॉइंट है इसको मैं रब कर देता हूँ कि आपको समझ आए। हमने क्या करना है, देखो बच्चों i cap plus j cap, तो बच्चों ये हो गया हमारा आई कैप और ये हो गया हमारा जे कैप, ठीक है बच्चों। और बच्चों जो वेक्टर का डायरेक्शन होगा, मतलब कि इस वेक्टर फील्ड का डायरेक्शन होगा वो इसके परपेंडिकुलर होगा, मतलब कि कुछ ऐसा होगा। वैसे इन दोनों x और y के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है वेक्टर का डायरेक्शन बच्चों, तो ये कुछ ऐसा इस मार्कर के डायरेक्शन में होगा, लेकिन हम इस वाइट बोर्ड पर ओनली इसको ऐसे ही रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो बच्चों इसका जो डायरेक्शन है वो किस तरफ होगा, ये डिनोट कर रहा है बच्चों हमारा के कैप को, जो हमारा के कैप डायरेक्शन होता है, मतलब कि जो जेड एक्सिस में डायरेक्शन होता है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। आपको पता है ना कि अगर हम थ्री डी में किसी को यहाँ तो हम बोर्ड के ऊपर तो थ्री डी में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते एक वेक्टर को, लेकिन जो वेक्टर को अगर हम थ्री डी में रिप्रेजेंट करें, थ्री डायमेंशनल में रिप्रेजेंट करें बच्चों, तो ये होता है आई कैप जो एक्स डायरेक्शन में होता है इसका डायरेक्शन, जे कैप, और बच्चों ये जो जी एक्सिस है, जेड एक्सिस, यहाँ पर होता है के कैप। तो बच्चों इस वेक्टर का जो कि ये वेक्टर फील्ड है इसका डायरेक्शन क्या होगा, ऐसा होगा कुछ, और इसको मैंने इस लाइन से डिनोट किया है, ठीक है बच्चों। आई होप कि आप समझ गए होंगे। अब बच्चों हम यहाँ पर करते हैं टू टू पॉइंट पे इसका वेक्टर फील्ड डायरेक्शन क्या होगा। तो बच्चों हमने x और y की जगह पर टू टू रिप्रेजेंट कर देना है। तो बच्चों ये होगा two i cap plus two j cap. तो बच्चों यहाँ पर भी हमने क्या करना है कि अगर इस पॉइंट को हम रब कर दें तो ये हो गया एक्स एक्स एक्सिस और ये हो गया वाई एक्सिस, मतलब कि आई कैप जे कैप। और बच्चों ये डायरेक्शन होगा हमारे इस वेक्टर फील्ड का। सिमिलरली बच्चों अगर हम ज़ीरो टू पॉइंट पे देखें कि वेक्टर फील्ड कितना है बच्चों, तो ये क्या होगा बच्चों, देखें zero i cap plus two j cap. हमने इस फंक्शन में बस वैल्यू पुट करनी है तो बच्चों ये हो जाएगा टू जे कैप, मतलब कि इसका डायरेक्शन जे कैप की तरफ है और टू यूनिट्स है, तो बच्चों ये डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा, ठीक है, जे कैप की होगा, क्योंकि ये वाई एक्सिस जो होता है वो जे कैप को रिप्रेजेंट करता है। सो स्टूडेंट आई होप कि आपको Vector Space और फील्ड समझ आया होगा, जिसमें कि हमने बात करी कि Scalar field क्या होता है और, और Vector field क्या होता है। तो बच्चों आज के Numerical के नज़रिए से ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जो हमने ये पढ़ा है Vector Space एंड फील्ड, लेकिन बच्चों आपको फिजिक्स में और मैथमेटिक्स में आगे जाके काफ़ी जगह ये आने वाला है। तो बच्चों आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अब बच्चों इसके बाद हम करेंगे Vector Space जो हमारा चैप्टर चल रहा है इससे रिलेटेड Numerical क्वेश्चंस। तो बच्चों आप बने रहें, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much, bye, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।
Please subscribe my channel. Thank you.